दोस्तु हमारे चैनल घरेलू निसके को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना नभूलें दोस्तो वैसे तो नीम की पत्या खाना सेहत के लिए फाइदे मंद होता है इसे खाने से सरीर को कई फाइदे मिलते हैं लेकिन नीम की पत्यों का अधिक सेवन करने से आपको कई परेसानिया भी हो सकती है दोस्तों गर्वती महिलाओं को नीम की पत्यों को खाने से बचना चाहिए साती आपको पेट से जुड़ी समस्या है तो नीम की पत्यों का सेवन न करें आईए जानते हैं नीम पत्ते खाने के नुकसान के बारे में लो बलड सुगर की समस्या नीम के पत्तो को खाने से आपको लो बलड सुगर की समस्या हो सकती है इसका सेवन करने से सुगर का इस्तर कम हो जाता है बलड सुगर लो होने के कारण आपको उल्टी और चक्कर भी आ सकते है एलर्जी नीम के पत्तों का अधिक सेवन करने से आपको एलर्जी की समस्या हो सकती है साथी इसे खाने से इस्कीन में रेसेज भी होने लगती है पेट के लिए नुकसान दायक नीम के पत्तों से आपको पेट से जुड़ी समस्या हो सकती है नीम के पत्तों में ऐसे कई गुण होते हैं जो अपच कब्ज और गैस का कारण बन सकते हैं साथी इससे आपको मितली की समस्या हो सकती है किड़नी डेमेज होने का खत्रा नीम की पत्या किड़नी के लिए काफी नुकसान दायक हैं नीम की पत्यों में ऐसे कई गुण पाई जाते हैं जिससे किड़नी पर अधिक भार पड़ता है। ऐसे में अधिक मातरा में नीम की पत्याँ खाने से बचना चाहिए। इम्मिनिटी को कमजोर करता है नीम की पत्या खाने से आपकी इम्मिनिटी कमजोर हो सकती है इम्मिनिटी कमजोर होने के कारण कई तरह की बिमारियों के होने का खत्रा बढ़ जाता है नीम की पत्यों को खाने से सरीर को इतने जादा नुकसान होते है दोस्तो अगर आपको हमा आरे चैनल को सब्सक्राइब करने न भूलें